अथ कोन चत्वारिंशो अध्याय। ध्यान और उसकी महिमा, योग धर्म तथा शिवयोगी का महत्व, शिवभक्त या शिव के लिए प्राण देने अथवा शिव क्षेत्र में मरण से तत्काल मोक्ष लाभ का कथन। उपमन्युर्वाच।
सा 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 नी म ध नी ग रे सा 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 नी म ध नी ग रे सा नी रे ग रे ग म ग म ध म ध नी
ध नी रे ग रे सा नी ध प म ग रे सा।
श्रीकण्ठनाथं स्मरतं सद्यः सर्वार्थसिद्धयः प्रसिद्ध्यन्तीति मत्वैके तं वैज्ञायन्ति योगिनः।
उपमन्यु कहते हैं, श्री कृष्ण श्री कंठनाथ का स्मरण करने वाले लोगों के संपूर्ण मनोरथों की सिद्धि तत्काल हो जाती है। ऐसा जानकर कुछ योगी उनका ध्यान अवश्य करते हैं।
स्थितार्थं मनसः केचित् स्थूलध्यानं प्रकुर्वते स्थूलतो निश्चलं चेतो भवेत् सूक्ष्मतु तस्थिरम्। शिवे तु चिन्तिते साक्षात् सर्वः सिद्ध्यन्ति सिद्धयः। मूर्त्यन्तरेषु ध्यातेषु शिवरूपं विचिन्तयेत्।
कुछ लोग मन की स्थिरता के लिए स्थूल रूप का ध्यान करते हैं। स्थूल रूप के चिंतन में लगकर जब चित्त निश्चल हो जाता है तब सूक्ष्म रूप में वह स्थिर होता है। भगवान शिव का चिंतन करने पर सब सिद्धियां प्रत्यक्ष सिद्ध हो जाती हैं। अन्य मूर्तियों का ध्यान करने पर भी शिव रूप का अवश्य चिंतन करना चाहिए।
लक्षयेन्मानसः स्थैर्यं तत् ध्यायेत् पुनः पुनः। ध्यानमादौ सविषयं ततो निर्विषयं जगुः। तत्र निर्विषयं ध्यानं नास्ति तेव सतां मतम्। बोधहि सन्ततेः काचित् ध्यानमित्यभिधीयते।
जिस जिस रूप में मन की स्थिरता लक्षित हो उस उसका बारंबार ध्यान करना चाहिए। ध्यान पहले सविषय होता है, फिर निर्विषय होता है, ऐसा ज्ञानी पुरुषों का कथन है। इस विषय में कुछ सत्पुरुषों का मत है कि कोई भी ध्यान निर्विषय होता ही नहीं, बुद्धि की ही कोई प्रवाह रूप संतति ध्यान कहलाती है।
तेन निर्विषया बुद्धि केवलेह प्रवर्तते। तस्मात् सविषयं ध्यानं बालार्ककिरणाश्रयं सूक्ष्माश्रयं निर्विषयं न परं परमार्थतः। यद्वा सविषयं ध्यानं तत्साकारसमाश्रयं निराकारात्मसंवित् ध्यानं निर्विषयं मतं निर्बीजं च सबीजं च तदेव ध्यानमुच्यते।
इसीलिए निर्विषय बुद्धि केवल निर्गुण निराकार ब्रह्म में ही प्रवृत्त होती है। अतः सविषय ध्यान प्रातःकाल के सूर्य की किरणों के समान ज्योति का आश्रय लेने वाला है तथा निर्विषय ध्यान सूक्ष्म तत्व का अवलंबन करने वाला है। इन दो के सिवा और कोई ध्यान वास्तव में नहीं है। अथवा सविषय ध्यान साकार स्वरूप का अवलंबन करने वाला है तथा निराकार स्वरूप का जो बोध या अनुभव है वही निर्विषय ध्यान माना गया है। वह सविषय और निर्विषय ध्यान ही क्रमशः सबीज और निर्बीज कहा जाता है।
निराकाराश्रयत्वेन साकाराश्रयतस्तथा तस्मात् सविषयं ध्यानमादौ कृत्वा सबीजकम् अन्ते निर्विषयं कुर्यात् निर्बीजं सर्वसिद्धये। प्राणायामेन सिद्ध्यन्ति दिव्यः शान्त्या क्रमात्।
निराकार का आश्रय लेने से उसे निर्बीज और साकार का आश्रय लेने से सबीज की संज्ञा दी गई है। अतः पहले सविषय या सबीज ध्यान करके अंत में सब प्रकार की सिद्धि के लिए निर्विषय अथवा निर्बीज ध्यान करना चाहिए। प्राणायाम करने से क्रमशः शांति आदि दिव्य सिद्धियां सिद्ध होती हैं।
शान्ति प्रशान्तिर्दीप्तिश्च प्रसादश्च ततः परं शमः सर्वपदां चैव शान्तिरित्यभिधीयते। तमसोऽनन्तर्बहिर्नाश प्रशान्तिः परिगीयते। बहिरन्तः प्रकाशो यो दीप्तिरित्यभिधीयते। स्वस्थतया तु सा बुद्धे प्रसादः परिकीर्तितः। कारणानि च सर्वाणि सबाह्याभ्यन्तराणि च बुद्धेः प्रसादतः क्षिप्रं प्रसन्नानि भवन्तु ते।
उनके नाम है शांति, प्रशांति, दीप्ति और प्रसाद। समस्त आपदाओं के शमन को ही शांति कहा गया है। तम अज्ञान का बाहर और भीतर से नाश ही प्रशांति है। बाहर और भीतर जो ज्ञान का प्रकाश होता है उसका नाम दीप्ति है तथा बुद्धि की जो स्वस्थता आत्मनिष्ठा है उसी को प्रसाद कहा गया है। बाह्य और आभ्यंतर सहित जो समस्त करण है वे बुद्धि के प्रसाद से शीघ्र ही प्रसन्न निर्मल हो जाते हैं।
यथा ध्यानं तथा ध्येयं यद्वा ध्यानप्रयोजनम्। एतच्चतुष्टयं ज्ञात्वा यथा ध्यानं समाचरेत्। ज्ञानवैराग्यसम्पन्नो नित्यमव्यग्रमानसः। श्रद्धाध्यानः प्रसन्नात्मा ध्याता सद्भिरुदाहृतः।
ध्याता ध्यान, ध्येय और ध्यान प्रयोजन, इन चार को जानकर ध्यान करने वाला पुरुष ध्यान करे। जो ज्ञान और वैराग्य से संपन्न हो तथा शांत चित्त रहता हो, श्रद्धालु हो और जिसकी बुद्धि प्रसाद गुण से युक्त हो, ऐसे साधक को ही सत्पुरुषों ने ध्याता कहा है।
यचिन्तायां स्मृतो धातु शिवचिन्ता मुहुर्मुहुः। योगाभ्यासस्तथाल्पोऽपि यथा पापं विनाशयेत्। ध्यायत क्षणमात्रं वा सिद्ध्या परमेश्वरम्। अव्याक्षिप्तेन मानस ध्यानमित्यभिधीयते।
ध्येय चिंतायाम यह धातु है, इसका अर्थ है चिंतन। भगवान शंकर का बारंबार चिंतन ही ध्यान कहलाता है। जैसे थोड़ा सा भी योगाभ्यास पाप का नाश कर देता है, उसी तरह क्षण मात्र भी ध्यान करने वाले पुरुष के सारे पाप नष्ट हो जाते हैं। श्रद्धापूर्वक विक्षेप रहित चित्त से परमेश्वर का जो चिंतन है उसी का नाम ध्यान है।
बुद्धिप्रवाहरूपस्य ज्ञानस्य स्यावलम्बनं ध्येयमित्युच्यते सद्भिस्तच्च साम्बः स्वयं शिवः। विमुक्तिप्रत्ययं पूर्णमैश्वर्यं चाणिमादिकं शिवध्यानस्य पूर्णस्य साक्षादुक्तं प्रयोजनम्। यस्मात् सौख्यं च मोक्षं च ध्यानादुभयमाप्नुयात्। तस्मात् सर्वं परित्यज्य ध्यानयुक्तो भवेन्नरः।
बुद्धि के प्रवाह रूप ध्यान का जो आलंबन या आश्रय है उसी को साधु पुरुष ध्येय कहते हैं। स्वयं साम सदाशिव ही वह ध्येय हैं। मोक्ष सुख का पूर्ण अनुभव और अणिमा आदि ऐश्वर्य की उपलब्धि ये पूर्ण शिवा ध्यान के साक्षात प्रयोजन कहे गए हैं। ध्यान से सौख्य और मोक्ष दोनों की प्राप्ति होती है, इसीलिए मनुष्य को सब कुछ छोड़कर ध्यान में लग जाना चाहिए।
नास्ति ध्यानं विना ज्ञानं नास्ति ध्यानं योगिनः। ध्यानं ज्ञानं च यस्यास्ति तीर्णस्तेन भवार्णवः। ज्ञानं प्रसन्नमेकाग्र ब्रह्मशेषोपाधिवर्जितम्। योगाभ्यासेन युक्तस्य योगिनस्वेव सिद्ध्यति।
बिना ध्यान के ज्ञान नहीं होता और जिसने योग का साधन नहीं किया है उसका ध्यान नहीं सिद्ध होता। जिसे ध्यान और ज्ञान दोनों प्राप्त हैं उसने भवसागर को पार कर लिया। समस्त उपाधियों से रहित निर्मल ज्ञान और एकाग्रता पूर्ण ध्यान ये योगाभ्यास से युक्त योगी को ही सिद्ध होते हैं।
प्रक्षीणाशेषपापानां ध्याने ध्याने भवेन्मतिः। पापोपहत बुद्धिना तद्वार्तापि सुदुर्लभा। यथा वर्णिर्महादीप्तं शुष्कमार्द्रं च निर्दहेत्। तथा शुभाशुभं कर्म ध्यानाग्निर्दहते क्षणात्।
जिनके सारे पाप नष्ट हो गए हैं उन्हीं की बुद्धि ज्ञान और ध्यान में लगती है। जिनकी बुद्धि पाप से दूषित है उनके लिए ज्ञान और ध्यान की बात भी अत्यंत दुर्लभ है। जैसे प्रज्वलित हुई आग सूखी और गीली लकड़ी को भी जला देती है, उसी प्रकार ध्यानाग्नि शुभ और अशुभ कर्म को भी क्षण भर में दग्ध कर देती है।
अल्पयल्पोऽपि यथा दीप सुमहन्नशयेत्तमः। योगाभ्यासस्तथाल्पोऽपि महापापं विनाशये। ध्यायतः क्षणमात्रं वा श्रद्धया परमेश्वरं। यद्भवेत् सुमहाक्षेय तस्यान्तो न विद्यते।
जैसे बहुत छोटा दीपक भी महान अंधकार का नाश कर देता है, इसी तरह थोड़ा सा योगाभ्यास भी महान पाप का विनाश कर डालता है। श्रद्धापूर्वक क्षण भर भी परमेश्वर का ध्यान करने वाले पुरुष को जो महान श्रेय प्राप्त होता है उसका कहीं अंत नहीं है।
नास्ति ध्यानसमं तीर्थं नास्ति ध्यानसमं तपः नास्ति ध्यानसमो यज्ञ तस्मात् ध्यानं समाचरेत्। तीर्थानि तोयपूर्णानि देवान् पाषाणमृण्मयान् योगिनो न प्रपद्यन्ते स्वात्मप्रत्ययकारणात्।
ध्यान के समान कोई तीर्थ नहीं है, ध्यान के समान कोई तप नहीं है और ध्यान के समान कोई यज्ञ नहीं है। इसीलिए ध्यान अवश्य करें। अपने आत्मा एवं परमात्मा का बोध प्राप्त करने के कारण योगी जन केवल जल से भरे हुए तीर्थों और पत्थर एवं मिट्टी की बनी हुई देवमूर्तियों का आश्रय नहीं लेते। वे आत्मतीर्थ में अवगाहन करते और आत्मदेव के ही bhajan में लगे रहते हैं।
योगिनां च वपुः सूक्ष्मं भवेत् प्रत्यक्षमैश्वरम्। यथा स्थूलमयुक्तानां मृत्काशाद्य प्रकल्पितं। यथेहान्तश्च राज्ञ प्रियः स्युर्न बहिश्चरः। तथान्तर्ध्याननिरतः प्रिया शम्भुर्न कर्मिणः।
जैसे अयोगी पुरुषों को मिट्टी और काठ आदि की बनी हुई स्थूल मूर्तियों का प्रत्यक्ष होता है, उसी तरह योगियों को ईश्वर के सूक्ष्म स्वरूप का प्रत्यक्ष दर्शन होता है। जैसे राजा को अपने अंतःपुर में विचरने वाले स्वजन और परिजन प्रिय होते हैं और बाहर के लोग उतने प्रिय नहीं होते, उसी प्रकार भगवान शंकर को अंतःकरण में ध्यान लगाने वाले भक्त ही अधिक प्रिय हैं, बाह्य उपचारों का आश्रय लेने वाले कर्मकांडी नहीं।
बहिष्कराय यथा लोके नातीव फलभोगिनः। दृष्ट्वा नरेन्द्र भवने तद्वदत्रापि कर्मिणः।
जैसे लोक में यह देखा गया है कि बाहरी लोग राजा के भवन में राजकीय पुरुषोचित फल का उपभोग नहीं कर पाते, केवल अंतःपुर के लोग ही उस फल के भागी होते हैं। उसी प्रकार यहाँ बाह्य कर्मी पुरुष उस फल को नहीं पाते जो ध्यान योगियों को सुलभ होता है।
यद्यन्तरा विपद्यन्ते ज्ञानयोगार्थमुद्यतः। योगस्य दोगमात्रं रुद्रलोकं गमिष्यति। अनुभूय सुखं तत्र स जातो योगिनां कुले। ज्ञानयोगं पुनर्लब्ध्वा संसारमति वर्तते।
ज्ञान योग की साधना के लिए उद्यत हुआ पुरुष यदि बीच में ही मर जाए तो भी वह योग के लिए उद्योग करने मात्र से रुद्र लोक में जाएगा। वहां दिव्य सुख का उपभोग करके वह फिर योगियों के कुल में जन्म लेगा और पुनः ज्ञान योग को पाकर संसार सागर को लांघ जाएगा।
जिज्ञासुरपि योगस्य यां गतिं लभते नरः न तां गतिमवाप्नोति सर्वरपि महामखः। द्विजानां वेदविदुषां कोटिं सम्पूजयत्फलम् भिक्षामात्रप्रदानेन तत्फलं शिवयोगिने। यज्ञाग्निहोत्रदानेषु तीर्थहोमेषु यत्फलं योगिनामन्नदानेन तत्समस्तं फलं लभेत्।
योग का जिज्ञासु पुरुष भी जिस गति को पाता है उसे यज्ञकर्ता संपूर्ण महायज्ञों का अनुष्ठान करके भी नहीं पाता। करोड़ों वेद वेत्ता द्विजों की पूजा करने से जो फल मिलता है वह एक शिवयोगी को भिक्षा देने मात्र से प्राप्त हो जाता है। यज्ञ, अग्निहोत्र, दान, तीर्थ सेवन और होम, इन सभी पुण्य कर्मों के अनुष्ठान से जो फल मिलता है वह सारा फल शिवयोगियों को अन्न देने मात्र से प्राप्त हो जाता है।
ये चापवादं कुर्वन्ति विमूढाः शिवयोगिनां श्रोतृभिस्ते पापद्यन्ते नरकेष्वमहीक्षयात्। सतिश्रुतानि वक्ता स्यात्पवादस्य योगिनां तस्माच्छ्रोता च पापीय न दण्ड्यः सुमतमतः। ये पुनः सततं भक्त्या भजन्ते शिवयोगिनः ते वेदन्ति महाभोग नन्दयोगं च शाङ्करम्। भोगार्थिभिर्नरस्तस्मात् सम्पूज्यः शिवयोगिनः। प्रतिशयान्नपानादि शय्यप्रवरणादिभिः।
जो मूढ़ मानव शिवयोगियों की निंदा करते हैं वे श्रोताओं सहित नरक में पड़ते हैं और प्रलयकाल तक वहीं रहते हैं। श्रोता के होने पर ही कोई शिवयोगियों की निंदा का वक्ता हो सकता है। इसीलिए महापुरुषों के मत में उस निंदा को सुनने वाला भी महान पापी और दंडनीय है। जो लोग सदा भक्तिभाव से शिवयोगियों की सेवा करते हैं वे महान भोग पाते और अंत में शिवयोग की भी उपलब्धि कर लेते हैं। इसीलिए भोगार्थी मनुष्यों को चाहिए कि वे रहने को स्थान, खान पान, शैया और ओढ़ने बिछाने की सामग्री आदि देकर सदा शिवयोगियों का सत्कार करें।
योगधर्मः ससारत्वा प्रभेद्यः पापमुद्गरः वज्रतण्डुलवज्ञेव तथा पापेन योगिनः न लिप्यन्ते च पापोभ्यः पद्मपत्रं यथाम्भसा।
योग धर्म सुदृढ़ अत्यंत प्रबल है, अतः पाप रूपी मुद्गरों से उसका भेदन नहीं हो सकता। योग धर्म और पाप मुद्गर में उतना ही अंतर समझना चाहिए जितना वज्र और तंदुल में। अतः योगी जन पापों और ताप समूहों से उसी तरह लिप्त नहीं होते जैसे कमल का पत्ता पानी से।
यस्मिन् देशे वासे नित्यं शिवयोगरतो मुनिः सोऽपि देशो भवेत् पूत सपूत इति पुनः। तस्मात् सर्वं परित्यज्य कृत्यमन्यद्विचक्षणः सर्वदुःखप्रहाणाय शिवयोगं समभ्यसेत्।
शिव योग परायण मुनि जिस देश में नित्य निवास करता है वह देश भी पवित्र हो जाता है। फिर उसकी पवित्रता के विषय में तो कहना ही क्या। अतः चतुर एवं विद्वान पुरुष सब कृत्यों को छोड़कर संपूर्ण दुष्टों से छुटकारा पाने के लिए शिव योग का अभ्यास करे।
सिद्धयोगफलो योगी लोकानां हितकाम्यया भोगान् भुक्त्वा यथा काम विहरेद्वात्रवर्तताम् अथवा क्षुद्रमेतेव मत्वा वैषयिकं सुखं त्यक्त्वा विरागयोगेन स्वेच्छया कर्म मोच्यताम्।
जिसका योग फल सिद्ध हो गया है वह योगी यथेष्ट भोगों को भोग कर समस्त लोगों की हित कामना से संसार में विचरे अथवा अपने स्थान पर ही रहे या विषय सुख को अत्यंत तुच्छ समझकर छोड़ दे और वैराग्य योग से स्वेच्छापूर्वक कर्मों का परित्याग कर दे।
यस्वासन्नमृतिं मर्त्यो दृष्ट्वारिष्टं च भूयसा स योगारम्भनिरत शिवक्षेत्रं समाश्रयेत्। स तत्र निवसन्नेव यदि धीरमना नरः प्राणं विनापि रोगाद्यः स्वयमेव परित्यजेत्। कृत्वाप्यनशनं चैव भूत्वा चाङ्गं शिवानले छित्त्वा वा शिवतीर्थेषु पद्देहमावगाहनात्। शिवशास्त्रोक्तविधिव प्राणान्यस्तु परित्यजेत्। सद्य एव विमुचेत नात्र कार्यविचारणा। रोगाद्यर्वथ विवश शिवक्षेत्रं समाश्रितः म्रियते यदि सोऽप्येवं मुच्यते नात्र संशयः।
जो मनुष्य बहुत से अरिष्ट देखकर अपनी मृत्यु को निकट जान ले, उसे योगानुष्ठान में संलग्न हो शिव क्षेत्र का आश्रय लेना चाहिए। वह मनुष्य यदि धीर चित्त होकर वहीं निवास करता रहे तो रोग आदि के बिना ही स्वयं ही प्राणों का परित्याग कर सकता है। अनशन करके शिवाग्नि में शरीर की आहुति देकर अथवा शिव तीर्थों में अवगाहन करते हुए अपने शरीर को उन्हीं के जल में डालकर शिव शास्त्रोक्त विधि से जो अपने प्राणों का त्याग करता है वह तत्काल मुक्त हो जाता है। इसमें अन्यथा विचार करने की आवश्यकता नहीं है। अथवा जो रोग आदि से विवश होकर शिव क्षेत्र की शरण लेता है, उसकी भी यदि वहाँ मृत्यु हो जाए तो वह इसी प्रकार मुक्त हो जाता है, इसमें संशय नहीं है।
यथा हि मरणं श्रेष्ठ मुशन्त्यनशनदिभिः शास्त्रविषं धीरेण मनसा क्रियते यतः।
इसीलिए लोग अनशन आदि से शिव क्षेत्र में श्रेष्ठ मरण की कामना करते हैं, क्योंकि शास्त्र पर विश्वास करके धीर हुए मन से उनके द्वारा इस तरह की मृत्यु स्वीकार की जाती है।
शिवनिन्दारतं हत्वा पीडितः स्वयमेव वा त्यक्त्य चेदुत्स्यजान् प्राणान् स भूयः प्रजायते।
शिव की निंदा करने वाले को आक्रांत करके अथवा स्वयं को निंदा से व्यथित होकर जो कठिनाई से त्याग किए जाने योग्य अपने प्राणों का त्याग कर देता है, वह पुनः जन्म नहीं लेता है।
शिवनिन्दारतं हन्तुं शक्तो यः स्वयं मृतः सद्य एव प्रमुच्येत त्रिः सप्तकुलसंयुतः। शिवार्थे यस्य प्राणान् शिवभक्तार्थमेव वा न तेन सदृशः कञ्चित् मुक्तिमार्गस्थितो नरः।
शिव निंदा करने वाले को आक्रांत करने में असमर्थ जो व्यक्ति स्वयं मर जाता है, वह अपनी 21 पीढ़ियों के साथ स्वयं मुक्त हो जाता है। जो शिव के लिए अथवा शिव भक्तों के लिए प्राण त्याग करता है, उसके समान दूसरा कोई मनुष्य मुक्ति मार्ग पर स्थित नहीं है।
तस्मात् शीघ्रतरा मुक्ति तस्य संसारमण्डलात् एतेष्वन्यतमुपायं कथमप्यवलम्ब्य वा षडत्वा शुद्धिं विधिवत् प्राप्तो वा म्रियते यदि पशूनामिव तस्येह न कुर्यादूर्ध्वदैहिकम्।
इस कारण इस संसार मंडल से उसकी शीघ्र मुक्ति हो जाती है। इनमें से किसी एक उपाय का किसी तरह भी अवलंबन करके अथवा विधिवत षडत्व शुद्धि को प्राप्त होकर यदि कोई मनुष्य मरता है तो उसका अन्य पशुओं प्राणियों के समान वहां और्ध्वदैहिक संस्कार नहीं करना चाहिए।
नैव शौचं प्रपद्येत तत्पुत्रादिविशेषतः शिवचारार्थमथवा शिवविद्यार्थमेव वा खानित्वा भुवि तद्देहं दहेत्वा शुचिनाग्निना क्षिपेद्वाप्सु शिवास्वेव त्यजेद्वा काष्ठलोष्टवत्। अथ नमपि चोद्दिश्य कर्म चेत् कर्तुमीप्सितम् कल्याणमेव कुर्वीत शक्त्या भक्तांश तर्पयेत्। धनं तस्य भजे शैव शैवी चेतस्य सन्ततिः। नास्ति चेत्तक्षुवे दद्यान् न दद्यात् पशुसन्ततिः।
विशेषतः उसके पुत्र आदि को उसके मरने से अशौच की प्राप्ति नहीं होती। ऐसे पुरुष के मृत शरीर को धरती में गाड़ दे या पवित्र अग्नि से जला दे या शिव स्वरूप जल में डाल दे अथवा काठ या मिट्टी के ढेले की भांति कहीं भी फेंक दे, सब उसके लिए बराबर है। यदि ऐसे पुरुष के उद्देश्य से कोई भी कर्म करने की इच्छा हो तो दूसरों का कल्याण ही करे और अपनी शक्ति के अनुसार शिव भक्तों को तृप्त करे। उसके धन को शिव भक्त ही ग्रहण करे। यदि उसकी संतति शिव भक्त हो तो वह भी ग्रहण कर सकती है। यदि ऐसा संभव न हो तो उसका धन भगवान शिव को समर्पित कर दे, परंतु उसकी पशु संतति शिव भक्तिहीन संतान उस धन को ग्रहण न करे। इति श्री शिव महापुराणे सप्तम्यां वायवी संहितायां उत्तरखंडे शैव योग वर्णनम नामे कोन चत्वारिंशो अध्याय। इस प्रकार श्री शिवमहापुराण के अंतर्गत सातवीं वायवी संहिता के उत्तरखंड में शैव योग वर्णन नामक 39वां अध्याय पूर्ण हुआ। om namah shivaya.